Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आज तक कितने एडमिशन हो चुके हैं बीटेक, फार्मेसी और पॉलिटेक्निक में। आप सब जानते हैं स्पॉट राउंड का, सेकंड राउंड का आज लास्ट दिन था एडमिशन का, और कल तक कितने लोगों ने एडमिशन लिया इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊंगी, तो वीडियो पूरा ज़रूर लास्ट तक देखते रहें। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे में दिया हुआ इंजीनियरिंग प्रवेश प्रक्रिया का अंतिम दौर शुरू है। दूसरे राउंड में पहले दिन में बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग में 150 छात्रों ने प्रवेश लिया। इसके अलावा बी और डी फार्मेसी में 122, वहीं डिप्लोमा में 97 छात्रों ने एडमिशन लिया। प्रवेश प्रक्रिया में दूसरे चरण में यानी कि कुल एडमिशन हुए हैं 324 छात्रों ने अभी तक प्रवेश लिया है। दूसरे चरण में प्रवेश का आज अंतिम दिन है। शनिवार को शाम 5 बजे तक छात्र विभिन्न विषयों में प्रवेश ले सकेंगे। पहले चरण में 330 छात्रों ने लिया था एडमिशन, जिसमें से थे 330 बीई में थे, फिर बीई और डी एड फार, डी फार्मेसी में 585, डिप्लोमा में 165, एमबीए में 146, एमसीए में 41 स्टूडेंट्स ने प्रवे-, प्रवेश लिया था। एक और चीज़ बताना चाहूँगी, एआईसीटीई ने प्रवेश की तारीख 31 दिसंबर तक बढ़ा दी है, लेकिन उन्होंने ये फैसला राज्य सरकार पर छोड़ा है। तो क्या स्पॉट राउंड और होगा या काउंसलिंग और कोई होगी, ये अभी तय नहीं है, ये अभी कुछ भी नहीं बताया गया है। आज सिर्फ आप ये जानते होंगे कि spot counselling, second spot counselling का आज लास्ट दिन था एडमिशन का। अब कल तक कितने स्टूडेंट्स ने प्रवेश लिया है, कितने सीटें खाली हैं, ये सीजीडीटी की वेबसाइट में होपफुली मंडे ट्यूसडे तक अपडेट हो जाएगा। बट कट ऑफ नहीं आएगा क्योंकि हर कॉलेजेस का अलग-अलग कट ऑफ था। बट सीट कितनी खाली रहेगी इसके बारे में जानकारी सीजीडीटी में अपलोड हो जाएगी और आप लोगों को बहुत जल्द पता चल जाएगा, चाहे वो बीटेक की हो, फार्मेसी की हो या पॉलिटेक्निक की हो। बट देखना ये है कि जब एआईसीटीई ने यहाँ पर 31 दिसंबर कर दिया है तो क्या सीजीडीटीई या फिर जो यहाँ की बची हुई सीटें हैं उसका क्या होना है। क्या इंजीनियरिंग में या फिर मैं ये कहूँ इस बार छत्तीसगढ़ में मोस्टली कॉलेजेस के मोस्टली कोर्स की सीटें अब भी खाली रह जाएंगी, ये देखना है कि क्या होता है। सबसे ज़्यादा इंजीनियरिंग में सीटें खाली हैं और ये इसके लिए सीजीडीटी क्या प्रोसेस करता है, ये देखने के लिए हम सब चाहते हैं कि शायद हो सकता है स्पॉट काउंसलिंग का थर्ड राउंड हो या फिर शायद ऐसी के ऐसी सीटें खाली रह जाएंगी। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, स्टूडेंट्स का कंप्यूटर साइंस में इतना डिमांड है कि मोस्टली कॉलेजेस की सीट्स कंप्यूटर साइंस की भर चुकी है। अगर मैं बात करूँ बीआईटी की, शंकरा की, रुंगटा की, बट वहीं अगर मैं ईटीएनटी की बात करूँ तो मैंने खुद देखा था फर्स्ट राउंड में सिर्फ 7 सीटें भरी थी शंकरा रायपुर की, मीन्स बहुत ही अजीब सी ये सिचुएशन है कि E T N T students लेना नहीं चाहते, जबकि मैं आपको ये चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखी है या आप करने जा रहे हैं तो मोस्टली स्टूडेंट्स चाहे किसी भी ब्रांच के हों आईटी सेक्टर में ही जॉब करने जाते हैं, यानी कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में जो स्टूडेंट्स जॉब करते हैं वही सेम अदर ब्रांच के स्टूडेंट्स भी जॉब करते हैं। तो ये बिल्कुल मत मान के चलिए कि हम कंप्यूटर ले रहे हैं तो तभी हमको आईटी सेक्टर में जॉब मिलेगी, ई टी एन टी लेंगे तो भी आपको जॉब आईटी सेक्टर में ही करनी है। सो Students, उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में जो भी कुछ थोड़ा बहुत आपको बताया, थोड़ा बहुत आप लोग के लिए helpful होगा, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.